मेरे मित्र और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिकी डेलीगेशन के सम्मानित सदस्यगण, लेडीज एंड जेंटलमैन, नमस्ते। राष्ट्रपति ट्रंप और उनके डेलीगेशन का भारत में एक बार फिर हार्दिक स्वागत है। मुझे विशेष खुशी है कि इस यात्रा पर वो अपने परिवार के साथ आए हैं। पिछले आठ महीनों में राष्ट्रपति ट्रंप और मेरे बीच ये पांचवी मुलाकात है। कल मोटेरा में राष्ट्रपति ट्रंप का अनप्रेसिडेंटेड और हिस्टोरिकल वेलकम हमेशा याद रखा जाएगा। कल ये फिर से स्पष्ट हुआ कि अमेरिका और भारत के संबंध सिर्फ दो सरकारों के बीच नहीं है, बल्कि पीपल ड्रिवन है, पीपल सेंट्रिक है। यह संबंध 21वीं सदी की सबसे महत्वपूर्ण पार्टनरशिप में है और इसलिए आज राष्ट्रपति ट्रंप और मैंने हमारे संबंधों को कॉम्प्रिहेंसिव ग्लोबल स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के स्तर पर ले जाने का निर्णय लिया है। संबंधों को इस मुकाम तक लाने में राष्ट्रपति ट्रंप का अमूल्य योगदान रहा है। फ्रेंड्स, आज हमारी चर्चा में हमने इस पार्टनरशिप के हर अहम पहलू पर सकारात्मक विचार किया, चाहे वो डिफेंस एंड सिक्योरिटी हो, एनर्जी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप हो, टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन हो, ग्लोबल कनेक्टिविटी हो, ट्रेड रिलेशंस हो या फिर people to people ties. Bharat और अमेरिका के बीच बढ़ता रक्षा और सुरक्षा सहयोग हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप का एक बहुत अहम हिस्सा है। अत्याधुनिक रक्षा उपकरण व प्लेटफॉर्म पर सहयोग से भारत की डिफेंस क्षमता में बढ़ोतरी हुई है। हमारे डिफेंस मैन्युफैक्चरर्स एक दूसरे की सप्लाई चेन्स का हिस्सा बन रहे हैं। भारतीय फोर्सेस आज सबसे अधिक ट्रेनिंग एक्सरसाइज यूएसए के फोर्सेस के साथ कर रही है। पिछले कुछ सालों में हमारी सेनाओं के बीच इंटर ऑपरेबिलिटी में अनप्रेसिडेंटेड वृद्धि हुई है। फ्रेंड्स, इसी तरह हम अपने होमलैंड्स की सुरक्षा और अंतर्राष्ट्रीय अपराध से लड़ने के लिए भी सहयोग बढ़ा रहे हैं। आज होमलैंड सिक्योरिटी पर हुए निर्णय से इस सहयोग को और बल मिलेगा। आतंक के समर्थकों को जिम्मेदार ठहराने के लिए आज हमने अपने प्रयासों को और बढ़ाने का निश्चय किया है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने ड्रग्स और ओपियोइड क्राइसिस से लड़ाई को प्राथमिकता दी है। आज हमारे बीच ड्रग ट्रैफिकिंग, नार्को टेररिज्म और ऑर्गेनाइज्ड क्राइम जैसी गंभीर समस्याओं के बारे में एक नए मैकेनिज्म पर भी सहमति हुई है। फ्रेंड्स, कुछ ही समय पहले स्थापित हमारी स्ट्रेटेजिक एनर्जी पार्टनरशिप सुदृढ़ होती जा रही है और इस क्षेत्र में आपसी निवेश बढ़ा है। तेल और गैस के लिए अमेरिका भारत का एक बहुत महत्वपूर्ण स्रोत बन गया है। पिछले चार वर्षों में हमारा कुल एनर्जी व्यापार करीब 20 बिलियन डॉलर रहा है। रिन्यूएबल हो या न्यूक्लियर एनर्जी, हमारे कोऑपरेशन को नई ऊर्जा मिल रही है। फ्रेंड्स, इसी तरह इंडस्ट्री 4.0 और ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की अन्य उभरती टेक्नोलॉजीज, उस पर भी इंडिया यूएस पार्टनरशिप इनोवेशन और एंटरप्राइज के नए मुकाम स्थापित कर रही है। भारतीय प्रोफेशनल्स के टैलेंट ने अमेरिकी कंपनीज की टेक्नोलॉजी लीडरशिप को मजबूत किया है। फ्रेंड्स, भारत और अमेरिका आर्थिक क्षेत्र में ओपननेस और फेयर एंड बैलेंस ट्रेड के लिए प्रतिबद्ध है। पिछले तीन वर्षों में हमारे द्विपक्षीय व्यापार में डबल डिजिट ग्रोथ हुई है और वह ज्यादा संतुलित भी हुआ है। अगर एनर्जी, सिविल एयरक्राफ्ट्स, डिफेंस और हायर एजुकेशन ले तो पिछले चार पांच सालों में सिर्फ इन चार सेक्टर्स ने ही भारत अमेरिका के आर्थिक संबंधों में लगभग 70 बिलियन डॉलर्स का योगदान किया है। इसमें से काफी कुछ राष्ट्रपति ट्रंप की नीतियों और फैसलों के कारण संभव हुआ है। मुझे पूरा विश्वास है कि आने वाले समय में यह आंकड़ा काफी बढ़ जाएगा। जहां तक बायलैटरल ट्रेड का सवाल है, हमारे कॉमर्स मिनिस्टर्स के बीच सकारात्मक वार्ताएं हुई हैं। राष्ट्रपति ट्रंप और मैं आज सहमत हुए हुए हैं कि हमारे कॉमर्स मिनिस्टर के बीच जो अंडरस्टैंडिंग बनी है, उसे हमारी टीम्स लीगल रूप दें। हम एक बड़ी ट्रेड डील के लिए नेगोशिएशन शुरू करने पर भी सहमत हुए हैं। हमें आशा है कि आपसी हित में इसके अच्छे परिणाम निकलेंगे। फ्रेंड्स, वैश्विक स्तर पर भारत और अमेरिका का सहयोग हमारे समान लोकतांत्रिक मूल्यों और उद्देश्यों पर आधारित है। खासकर इंडो पैसिफिक और ग्लोबल कॉमन्स में रूल बेस्ड इंटरनेशनल ऑर्डर के लिए यह सहयोग विशेष महत्व रखता है। हम दोनों देश विश्व में कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर के विकास में सस्टेनेबल एंड ट्रांसपेरेंट फाइनेंसिंग के महत्व पर सहमत है। हमारा यह आपसी तालमेल एक दूसरे के ही नहीं बल्कि विश्व के हित में है। फ्रेंड्स, भारत और अमेरिका की स्पेशल मित्रता की सबसे महत्वपूर्ण नींव हमारे पीपल टू पीपल रिलेशंस हैं, चाहे वो प्रोफेशनल्स हो या स्टूडेंट्स। यूएसए में इंडियन डायस्पोरा का इसमें सबसे बड़ा योगदान रहा है। भारत के ये एम्बेसडर्स न सिर्फ अपने टैलेंट और परिश्रम से यूएसए की अर्थव्यवस्था में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, बल्कि अपने डेमोक्रेटिक वैल्यूज और समृद्ध कल्चर से अमेरिकन सोसाइटी को भी एनरिच कर रहे हैं। मैंने राष्ट्रपति ट्रंप से अनुरोध किया है कि हमारे प्रोफेशनल्स के सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन पर टोटलाइजेशन एग्रीमेंट को दोनों पक्ष चर्चा आगे बढ़ाएं। यह आपसी हित में होगा।
फ्रेंड्स, इन सभी आयामों में हमारे रिश्तों को और मजबूत बनाने में राष्ट्रपति ट्रंप की ये यात्रा ने ऐतिहासिक भूमिका निभाई है। एक बार फिर मैं प्रेसिडेंट ट्रंप को भारत आने के लिए और भारत अमेरिका संबंधों को नई ऊंचाई पर पहुंचाने के लिए हार्दिक धन्यवाद देता हूं। Thank you.